हेलो नमस्कार साथियों, आप सभी का Study Alert के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आप सभी को पता है आपका जो सीटी टेन प्लस टू यानी ट्वेल्थ लेवल का जो एग्जाम है ये बाईस, तेईस और चौबीस अक्टूबर को हो रहा है और इस चैनल पे आपकी रेगुलर मैराथन क्लासेज ये चल रही है। एक बार फिर से मैं आपके बीच में इंपॉर्टेंट क्लास ये लेकर आ गया हूँ। देखो विद्यार्थियों, थोड़ा सा मैं बताता हूँ, आज की जो क्लास है ये लगभग आपकी पैंतीस मिनट की क्लास होने वाली है। क्लास को बिना स्किप के एकदम अच्छे से पैंतीस मिनट पूरा देख लेना और अंत में आप खुद कमेंट करके बोलोगे कि सर जी क्लास में मजा आ गया, क्योंकि ये क्लास है ये आपके लिए अति महत्वपूर्ण रहने वाली है। इस क्लास में आपके जितने भी आपके सब्जेक्ट है, इंडिया जी के, rajasthan GK, current affair, science, math, reasoning, Hindi, computer, सबके क्वेश्चन डाले हैं और सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्लास को एकदम अच्छे से देखना है। और मैं आपको हर क्लास में बोलता हूं कि जो न्यू स्टूडेंट है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो अगर आप सब्सक्राइब कर लोगे उसके बाद क्या होगा कि हमारी न्यू क्लास आएगी तो आपको सबसे पहले पता चल जाएगा। तो इसलिए जितने भी न्यू स्टूडेंट है वो सब्सक्राइब सबसे पहले कर लेना। तो चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। देखो विद्यार्थियों, एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एक सिंगल क्वेश्चन मिस मत करना। अंत में आप बोल दोगे कि सर जी मजा आ गया। तो चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं, ज्यादा कुछ देरी नहीं करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन देखो आपकी स्क्रीन के सामने आ गया, ये देख लो भाई। ऐसे क्वेश्चन आप यूट्यूब की कोई, यूट्यूब की कोई भी क्लास में चले जाना, ऐसे क्वेश्चन आपको कोई भी नहीं करवाएगा। पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया कि किस गढ़ के लिए कर्नल जेम्स टोड ने कहा था कि यदि उन्हें राजस्थान में एक जागीर की पेशकश की जाए तो वह उस गढ़ को चुनेंगे। आप सभी को पता है कर्नल जेम्स टोड आपके राजस्थान के इतिहास के पिता, राजस्थान के इतिहास के जनक और घोड़े वाले बाबा के रूप में प्रसिद्ध है। उन्होंने प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न को आसान भाषा में समझो कि उन्होंने किस दुर्ग के बारे में बोला था कि आपको अगर राजस्थान में कोई भी अगर चीज कर्नल जेम्स टोड को, कर्नल जेम्स टोड को दी जाएगी तो वह सबसे पहले उस चीज को लेगा। किस दुर्ग के बारे में बोला था या फिर किस किले के बारे में बोला, जैसे चित्तौड़गढ़ के किले के बारे में बोला या फिर भैंसरोडगढ़ के बारे में या फिर नाहरगढ़ के बारे में या फिर रणथंभौर के बारे में। तो इसमें आपका विकल्प नंबर दो है ना, ये राइट हो जाएगा। यानी कर्नल जेम्स टोड ने भैंसरोडगढ़ के बारे में बोला कि अगर राजस्थान की कोई भी एक जागीर पेश की जाएगी तो वह सबसे पहले भैंसरोडगढ़ को लेगा। और भैंसरोडगढ़ आप सभी को गुरुजी पता है कहाँ पर है, तो यह आपका भीलवाड़ा के अंदर है। कहां पर है? भीलवाड़ा जिले के अंदर है। और चित्तौड़गढ़ आपको पता है चित्तौड़गढ़ में हो जाएगा, नाहरगढ़ आपका जयपुर में है और रणथंभौर आपका सवाई माधोपुर के अंदर है। बस इससे ज्यादा डीप में आपको नहीं पढ़ना है। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, अगला प्रश्न है कि भूपटल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है। यह भी एक आपका अच्छा और साइंस का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस पे भी आप क्या कर लो, स्टार लगा लो कि भूपटल में आपकी सबसे अधिक मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है, जैसे जस्ता, लोहा, एल्यूमिनियम या फिर तांबा। तो इसमें आपका विकल्प नंबर कौन सा राइट हो जाएगा, विकल्प नंबर आपका तीन राइट हो जाएगा। यानी भूपटल में सबसे अधिक मात्रा में आपकी एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम पाई जाती है। विकल्प नंबर आप तीन को राइट कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधातु खनिज है। ये बताओ भाई, निम्नलिखित में से कौन सा अधातु एक खनिज है, जैसे बॉक्साइड, जिप्सम, मैग्नीशियम या फिर मैंगनीज। तो इसमें देखो विकल्प नंबर आपका कौन सा राइट हो जाएगा, इसमें विकल्प नंबर है ना ये आपका दो राइट हो जाएगा, यानी जिप्सम। निम्न में से कौन सी धातु अधातु खनिज है, तो इसमें आपका जिप्सम हो जाएगा। और जिप्सम आप सभी को पता है, जिप्सम के उत्पादन में राजस्थान है ना भारत का नब्बे परसेंट जिप्सम उत्पादन करता है।
भारत का आपका अकेला नब्बे परसेंट उत्पादन जिप्सम का राजस्थान करता है। और राजस्थान में सबसे ज्यादा जिप्सम का उत्पादन कहां पर होता है? तो ये आपके बीकानेर जिले में होता है। कौन से जिले में होता है? बीकानेर जिले में। ये भी बात थोड़ी सी आप ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न है कि आवेरी माता का मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? कला संस्कृति से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वापस देख लो ध्यान से कि आवेरी माता का मंदिर है ये आपके राजस्थान के कौन से स्थान या फिर कौन से जिले में स्थित है? जैसे सवाईमाधोपुर, चित्तौड़गढ़, अलवर या फिर भरतपुर। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर यानी विकल्प नंबर दो राइट हो जाएगा, चित्तौड़गढ़ के अंदर है। आवेरी माता का मंदिर आपका कहां पर है? चित्तौड़गढ़ के अंदर है। विकल्प नंबर दो को आप राइट कर देना। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? जैसे कैलाश सांखला या फिर कृष्ण श्रीवास्तव या फिर मुकुल या फिर कैलाश चौधरी। तो टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से आप सभी को पता है कैलाश सांखला को जाना जाता है। अगर आपको एग्जाम में पूछ लिया जाए कि कैलाश सांखला किससे संबंधित थे, तो कैलाश सांखला आपके बाघ संरक्षण से संबंधित हो जाएंगे। किससे संबंधित हो जाएंगे? बाघ संरक्षण से संबंधित हो जाएंगे और इनको टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखो, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न आपसे पूछा गया कि पंचायत समिति का अध्यक्ष कौन होता है? यह प्रश्न आपका राजस्थान की राज व्यवस्था यानी पॉलिटिकल से इंपॉर्टेंट है। पंचायत समिति का आपको प्रश्न पूछा है, तो पंचायत समिति का अध्यक्ष कौन होता है ये बात पूछी गई है। जैसे चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, वार्ड पंच, प्रधान या फिर सरपंच या फिर उप सरपंच। देखो पंचायत नहीं पूछा, पंचायत समिति पूछी है, पंचायत समिति। तो पंचायत समिति का आपका जो अध्यक्ष है ना वो प्रधान होता है। पंचायत समिति का आपका अध्यक्ष कौन होता है? प्रधान होता है। विकल्प नंबर आपका दो राइट हो जाएगा। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है कि पौधे श्वसन में, ये अच्छा साइंस से क्वेश्चन है भाई, पौधे श्वसन में कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, या फिर पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं लेकिन ऑक्सीजन नहीं छोड़ते, या फिर ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, या फिर ऑक्सीजन लेते हैं लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड नहीं छोड़ते। एकदम अच्छा लेवल का क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आप स्टार लगा लो भाई। ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, पौधों के श्वसन के बारे में बताना है। किसके बारे में बताना है? पौधों के श्वसन के बारे में हमें यहाँ पे पूछा गया है। तो इसमें आपका विकल्प नंबर तीन है ना, ये राइट हो जाएगा, यानी वो ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। ध्यान रख लेना, अगर आपको पूछा जाए कि पौधों के श्वसन में या फिर पौधे श्वसन में क्या करते हैं, तो वो ऑक्सीजन है ना वो तो लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड है वो श्वसन में छोड़ते हैं। विकल्प नंबर आपका तीन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न है कि आसींद भीलवाड़ा निम्नलिखित में से किस लोक देवता से संबंधित है? आसींद आपका जो भीलवाड़ा के अंदर आता है वो आपके कौन से लोक देवता से संबंधित है? देवनारायण जी, मल्लिनाथ जी, मेहा जी या फिर रामदेव जी। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन राइट होगा?
इसमें आपका ऑप्शन नंबर एक राइट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक राइट हो जाएगा, यानी आपके देवनारायण जी संबंधित है। और आप सभी को पता है देवनारायण जी की फड़ वाचन के समय कौन सा आपका वाद्य यंत्र काम में लिया जाता है, तो उसमें आपका हो जाएगा जंतर। ये भी बात आपको ऐड करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, अगला कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आप सभी को पता है पर्यावरण दिवस आपका कब मनाया जाता है, थोड़ा सा ध्यान रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। पर्यावरण दिवस आपका पाँच जून को मनाया जाता है, लेकिन प्रश्न में ये पूछा गया है कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है ये आपका कब पारित हुआ था। जैसे आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, एक तो ऑप्शन बोल रहा है 1980, एक बोल रहा है 1956, एक बोल रहा है 1986, एक बोल रहा है 2006। तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है ना, ये आपका 1906 के अंदर आपका पारित हुआ था। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस पे भी आप क्या कर लेना, स्टार लगा लेना। वैसे क्लास के सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके लिए। तो पर्यावरण संरक्षण कब हो जाएगा, 1986 के अंदर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति कौन सी है। ये बताओ भाई, यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कौन बदलता है, सितार, माइक्रोफोन या फिर डायनेमो या फिर विद्युत बल्ब। तो इसमें आपका हो जाएगा विकल्प नंबर एक, यानी जो सितार है ना, सितार वो यांत्रिक ऊर्जा को आपका क्या करता है, ऊर्जा ध्वनि ऊर्जा ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है कि कजली तीज का त्योहार किस तिथि को मनाया जाता है। राजस्थान जीके से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी को पता है कजली तीज का त्योहार है ये आपका कहाँ का प्रसिद्ध है, तो आप बोलोगे गुरुजी ये तो बूंदी का प्रसिद्ध है। कजली तीज का त्योहार आपका राजस्थान के कौन से जिले का प्रसिद्ध है, बूंदी का है। लेकिन ये पूछा गया कि कजली तीज का त्योहार है ये कब मनाया जाता है, तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन राइट होगा। एक तो कह रहा है भाद्रपद कृष्ण तृतीया को, एक कह रहा है आषाढ़ कृष्ण तृतीया को, एक बोल रहा है सावन शुक्ल तृतीया को, एक बोल रहा है चैत शुक्ल तृतीया को। ठीक है, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर एक है ना, यानी विकल्प नंबर आपका एक है ना, वो राइट हो जाएगा। आपका जो कजली तीज का त्योहार है वो बूंदी के अंदर मनाया जाता है, वो आपका किस तिथि को मनाया जाता है, तो वो आपका हो जाएगा भाद्रपद कृष्ण तृतीया को। वेरी गुड, विकल्प नंबर एक बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, अगला प्रश्न थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, बस कुछ नहीं किया गया, लैंग्वेज है ये आपकी चेंज की गई है। जैसे प्रश्न में क्या पूछा गया कि राजस्थान में R S R T C की स्थापना कब की गई, और राजस्थान में R S R T C की स्थापना कब की गई। बस प्रश्न में आपको क्या पूछा गया, इंग्लिश में नाम दिया गया, इसका पूरा नाम क्या होता है, राजस्थान परिवहन पथ परिवहन निगम की, राजस्थान परिवहन निगम की स्थापना पूछी आपकी। तो राजस्थान परिवहन निगम की स्थापना है ना, ये आपकी हुई थी एक अक्टूबर एक अक्टूबर उन्नीस को। अगर आपको पूछ लिया जाए राजस्थान परिवहन निगम की, या फिर अगर आपको पूछ लिया जाए R S R T C यानी राजस्थान परिवहन निगम की स्थापना कब हुई, तो आप क्या बताओगे, एक अक्टूबर उन्नीस अगर आपको इंग्लिश में दे दे या फिर हिंदी में दे दे, दोनों में आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला है कि लीलड़ी, मीठड़ी, बांडी, सुकड़ी किसकी सहायक नदियां है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा आपके लिए क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लीलड़ी, मीठड़ी, बांडी, सुकड़ी ये आदि सभी जो सहायक नदियां हैं किसकी है? तो ये आपकी हो जाएगी लूणी नदी की। किसकी हो जाएगी? ये सभी आपकी लूणी नदी की हो जाएगी। और लूणी आप सभी को पता है मरुस्थल की सबसे लंबी नदी है। लूणी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो ये आपका होता है अजमेर के नाग पहाड़ से। लूणी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? अजमेर के नाग पहाड़ से आपकी लूणी नदी है ये निकलती है। अगर आपको ये पूछ लिया जाए, जैसे आपको सहायक नदी तो पता है लीलड़ी, मीठड़ी, सुकड़ी और बांडी है, लेकिन अगर आपको ये पूछ लिया जाए कि जो आपकी लूणी नदी ये कौन कौन से जिलों में बहती है, तो इसमें आप एक ट्रिक याद रखना, अपना बजाज। आप क्या ट्रिक याद रखोगे? अपना बजाज। जैसे ऐसे अजमेर हो गया, फिर पैसे पाली हो गया और ना से नागौर हो गया, फिर बै से आपका क्या हो गया यहाँ पे बाड़मेर, और आपके जा से क्या हो गया जालोर, और जैसे आपका हो गया जोधपुर। इन छह जिलों में आपकी लूणी नदी बहती है। तो विकल्प नंबर आपका दो राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है कि जीन नामक प्रोटीन किस फसल से आपकी संबंधित है? जीन नामक प्रोटीन है ये किस फसल से संबंधित है? तो जैसे आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, मक्का, सोयाबीन या फिर धान या फिर जई। तो जो आपकी जीन है ना, जीन, ये आपकी हो जाएगी मक्का से संबंधित। एक बात आप ये ध्यान रखना, अगर आपको पूछ लिया जाए कि सबसे ज्यादा प्रोटीन किससे प्राप्त होती है, ये अच्छा लेवल का प्रश्न है भाई। अगर आपको पूछ लिया जाए कि सबसे ज्यादा प्रोटीन किस में पाई जाती है, तो ये आपके सोयाबीन में पाई जाती है, सोयाबीन के अंदर। ये भी बात आपको ऐड करनी है। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न पूछा गया कि किस शब्द में यह प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। जैसे आपको गांगने, कांते, ऐश्वर्य चार शब्द दे रखे हैं, तो इसमें से आपका जो ये पढ़ते हैं ना, इसमें प्रयोग किसका हुआ है? एक ट्रिक बताऊं ना आपको, तो आप एक बात हमेशा याद रखना, अगर आपको एग्जाम में पढ़ते या फिर उपसर्ग पूछा जाए ना, तो जो भी आपको नाम दिया जाए ना, उसको कम से कम तीन बार मन में पढ़ना। तीन बार आप क्या करना, बोलना उस शब्द को तीन बार, कम से कम तीन बार उसको बोलना, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि पढ़ते इसमें कौन सा है और उपसर्ग कौन सा है। वैसे आपको पता है सब कोई भी शब्द होता नहीं, ये मान लो शब्द है, इसके जो पहले लगता है ना, इसके पहले वो तो आपका उपसर्ग होता है, और इसके जो बाद में लगता है ना वो आपका प्रत्यय होता है। तो इसमें आपका ये प्रत्यय का प्रयोग किसमें हुआ है, तो इसमें आपका हो जाएगा ऐश्वर्य में। ये प्रत्यय का प्रयोग किसमें हुआ है, ऐश्वर्य शब्द में आपका ये प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, यानी विकल्प नंबर आपका चार राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है कि राजस्थान के प्रथम व एकमात्र उप लोकायुक्त कौन थे? राजस्थान के प्रथम और एकमात्र लोकायुक्त कौन थे उप? जैसे Shri M B Sharma, Shri K P U Menon या फिर श्री के एस सिद्धू या फिर श्री जी एल गुप्ता। तो राजस्थान के प्रथम और एकमात्र लोकायुक्त है ये आपके हो जाएंगे Shri K P U, Shri K P U Menon. कौन हो जाएंगे? Shri K P U Menon हो जाएंगे। विकल्प नंबर आपका दो राइट हो जाएगा। एक बात ध्यान रखनी है, अगर आपको पूछा जाए कि राजस्थान के अब तक कितने आपके लोकायुक्त हुए हैं? तो आप बताओगे सिर्फ एक हुए हैं, प्रथम और एकमात्र थे, उनका नाम क्या था? श्री के पी यू मेनन। अगला क्वेश्चन देखो, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न है कि भैंसरोडगढ़ दुर्ग किन नदियों के किनारे स्थित है? ये क्वेश्चन देखो हमने क्लास के फर्स्ट आपका क्लास था उसका फर्स्ट क्वेश्चन किया था ना कि कर्नल जेम्स टोड है राजस्थान इतिहास के जनक या फिर घोड़े वाले बाबा या फिर राजस्थान इतिहास के पिता। उन्होंने एक बात बोली थी कि अगर मुझे राजस्थान में कोई भी जागीर पेश की जाएगी तो वह सबसे पहले भैंसरोडगढ़ दुर्ग को लेगा। तो भैंसरोडगढ़ हमने देखा था आपके भीलवाड़ा के अंदर है और ये जलदुर्ग का उदाहरण है। ये किसका उदाहरण है? ये आपके जलदुर्ग का उदाहरण है। लेकिन प्रश्न में ये बात पूछी गई है कि ये किन नदियों के संगम पर स्थित है। तो भैंसरोडगढ़ आपका किन के संगम पर है? तो ये आपका जैसे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें आपका विकल्प नंबर दो है ना, ये राइट हो जाएगा। यानी ये आपका जो जो दुर्ग है ना, ये चंबल और ब्राह्मणी नदी पर हो जाएगा। कौन सी पे हो जाएगा? चंबल और ब्राह्मणी नदी पर ये स्थित है। एक बात ध्यान रखना, एक आपका दुर्ग आता है चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़ है ना, ये आपका गंभीरी, गंभीरी और बेड़च पर हो जाएगा। गंभीरी और बे बेड़च नदी इन पे स्थित है। गंभीर, गंभीरी और कौन सी है? बेड़च पे। एक आपका आता है कौन सा? एक आपका आता है गागरोन। गागरोन वो आपका क्या सबसे बड़ा जलदुर्ग का उदाहरण है। और ये झालावाड़ के अंदर है गागरोन। ये आपका आहू और काली सिंध, ये आपका आहू और काली सिंध नदियों के संगम पर है। ये तीनों बात आपको ध्यान रखनी है, आहू और काली सिंध। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न यह पूछा गया आपसे, अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने राजपूताना की किस रियासत को आठवां आश्चर्य कहा है? यह आपकी आज की क्लास का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई। आज की क्लास का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने राजपूताना की किस रियासत का, किस रियासत को आठवां आश्चर्य बताया है? बीकानेर रियासत, जोधपुर रियासत, मेवाड़ रियासत या फिर जैसलमेर रियासत। तो इसमें आपका विकल्प नंबर चार राइट हो जाएगा। यानी किस रियासत को बताया है? तो ये आपकी जैसलमेर रियासत को बताया गया है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई। उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि वर्षा ऋतु में मानसून की हवाएं या फिर दिशा कौन सी होती है? ये अच्छा क्वेश्चन बना आपका। यानी जब वर्षा ऋतु आती है ना, तब आपका मानसून ये किस दिशा में प्रवेश करता है या फिर उसकी दिशा क्या होती है? <coughs> एक सेकेंड, दक्षिण से उत्तर होती है, दक्षिण पश्चिम से आपके उत्तर पूर्व होती है, उत्तर से दक्षिण होती है या फिर उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम होती है। तो इसकी जो दिशा है वो आपको बतानी है। तो इसमें आपका विकल्प नंबर कौन सा राइट हो जाएगा? इसमें आपका विकल्प नंबर दो राइट हो जाएगा। यानी मानसून में, वर्षा ऋतु में जो मानसून की हवा हवा है ना, उसकी जो दिशा है वो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर होती है। जैसे आपका ये राजस्थान है, तो राजस्थान में मानसून प्रवेश कैसे करेगा? ये दक्षिण पश्चिम से करेगा, दक्षिण की साइड से, ठीक है। फिर वो उत्तर पूर्व की ओर जाएगा। और सबसे पहले राजस्थान में जो मानसून है ये कहाँ, किस जिले में प्रवेश करेगा? तो ये आपके बांसवाड़ा में करेगा, क्योंकि बांसवाड़ा आपका दक्षिणी जिला है, इसलिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि उदयपुर जिले में स्थित वह अभ्यारण्य जो बगेरा के लिए प्रसिद्ध है तथा जहां रूठी रानी का महल स्थित है। ये अच्छा क्वेश्चन पूछा गया आपसे। उदयपुर का हमें वह आपको अभ्यारण्य बताना है जो आपके किसके लिए प्रसिद्ध है या फिर जहां पर क्या स्थित है? जहां पर रूठी रानी का महल स्थित है। तो वह अभ्यारण्य आपका कौन सा हो जाएगा? कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, फुलवारी के नाल अभ्यारण्य, केलादेव अभ्यारण्य या फिर जयसमंद अभ्यारण्य। तो इसमें आपका विकल्प नंबर चार राइट हो जाएगा, जयसमंद अभ्यारण्य। तो रूठी रानी का महल कहां पर है? जयसमंद अभ्यारण्य में है। केलादेव अभ्यारण्य है ना, यह आपका भरतपुर के अंदर है। कहां पर है? भरतपुर के अंदर है। और फुलवारी के नाल अभ्यारण्य है ना, ये भी आपका उदयपुर में हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है कि पुष्कर झील में या फिर पुष्कर झील कितने घाटों से घिरी हुई है या फिर पुष्कर झील में कितनी घाट है ये बताना है। जैसे बयालीस, छियालीस, बावन, अट्ठावन। तो पुष्कर झील में आपकी बावन घाट है। कितनी है? बावन घाट है। बावन घाटों से घिरी हुई है या फिर बावन घाटों से निर्मित है। एक बात ये भी ध्यान रखना, पुष्कर झील आपकी क्या है? प्राकृतिक, ध्यान रखना कृत्रिम नहीं है, प्राकृतिक मीठे पानी की झील है। और कौन से जिले में स्थित है? ये आपके अजमेर जिले के अंदर है। कौन से जिले में है? अजमेर जिले के अंदर है। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखो। उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इनमें से कौन सा शब्द तिमिर का विलोम है? तिमिर का विलोम क्या होता है? अंधकार, उजाला, किरण, प्रकाश। तिमिर शब्द का आपका विलोम पूछा आपसे, तो तिमिर का आपका विलोम क्या हो जाएगा? तिमिर का विलोम हो जाएगा आपका प्रकाश। ध्यान रखना, तिमिर का विलोम क्या होता है? प्रकाश होता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न है कि प्रायद्वीपीय भारत की निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं गिरती है? ये अच्छा क्वेश्चन है भाई। पेरियार, कावेरी, नर्मदा, ताप्ती। तो इसमें देखो आपकी कावेरी नदी है ना, कावेरी नदी ध्यान रखना, कावेरी नदी है ना, ये प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय भारत की नदी है, लेकिन ये अरब सागर में नहीं गिरती है। बाकी आपकी जैसे पेरियार, नर्मदा और ताप्ती, ये आपकी क्या होती है? ये आपकी अरब सागर में गिरती है, किंतु परंतु बट ये आपकी कावेरी है, ये नहीं गिरती है। ये बात ध्यान रखनी है। विकल्प नंबर आपका दो राइट हो जाएगा। और आपकी जो नर्मदा नदी है ना, ये आपकी अमरकंटक से निकलती है। कहां से निकलती है? अमरकंटक से निकलती है। ये भी बात आपको ऐड करनी है। वेरी गुड। अगला प्रश्न देखो। उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न है कि कमलकांत वर्मा राजस्थान के पहले क्या थे भाई? बताओ। कमलकांत वर्मा है, यहाँ पे खाली स्थान पे आप नाम लिख देना क्या। हाँ, तो कमलकांत वर्मा राजस्थान के पहले क्या थे? राज्यपाल थे, मुख्यमंत्री थे, मुख्य न्यायाधीश थे या फिर उप मुख्यमंत्री थे? तो कमलकांत वर्मा है, ये राजस्थान के पहले क्या थे ये बताना है। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, आप इस क्वेश्चन का कमेंट करके आंसर बताएंगे, ठीक है। हाँ, कोई दिक्कत नहीं, आप देखकर बता देना, लेकिन इस क्वेश्चन का आपको कमेंट करके जवाब बताना है कि कमलकांत वर्मा ये राजस्थान के पहले क्या थे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है? वाद्य यंत्र जो कच्छी घोड़ी नृत्य में बजाया जाता है, ये अच्छा क्वेश्चन है भाई। अलगोजा, झांझ, सुरनाई, कमायचा।
कच्छी घोड़ी नृत्य है आपका, इसमें कौन सा आपका वाद्य यंत्र बजाया जाता है, ये बात आपसे पूछी गई है। कच्छी घोड़ी नृत्य आपका कहाँ का प्रसिद्ध है? ये आपका हो जाएगा शेखावाटी क्षेत्र का। ध्यान रखना, शेखावाटी क्षेत्र का आपका ये प्रसिद्ध नृत्य है और ये आपके विवाह के अवसर पर किया जाता है, विवाह के अवसर पर ये नृत्य किया जाता है। और इसमें जो वाद्य यंत्र है ना वो आपका हो जाएगा झांझ। कौन सा हो जाएगा? झांझ वाद्य यंत्र हो जाएगा। विकल्प नंबर आपका दो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? मैं एक बार आपको वापस पुनः बता देता हूँ, ये जो जितनी भी आपकी सिंचाई परियोजना है ना, इनको एकदम अच्छे से पढ़ लेना भाई, एग्जाम में कन्फर्म पूछा जाएगा, एग्जाम में कन्फर्म प्रश्न आएगा। प्रश्न क्या है कि सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़। तो ये आपकी हो जाएगी गुरुजी डूंगरपुर जिले के अंदर। कहां पर है? डूंगरपुर जिले के अंदर है। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखो, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, राजस्थान में हीरे की खान कहां पर स्थित है? केसरपुरा, जागपुरा, सॉरी जगपुरा, कालागुमान या फिर राजमहल। राजमहल आपका टोंक के अंदर आता है। राजमहल आपका कहां पर आता है? टोंक के अंदर। लेकिन प्रश्न पूछा गया है कि राजस्थान में हीरे की खान कहां पर है, तो ये आपकी हो जाएगी केसरपुरा के अंदर। राजस्थान में हीरे की खान कहां पर है आपकी, एक नाम याद रखना केसरपुरा। विकल्प नंबर आपका एक राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, अगला प्रश्न पूछा गया कि इनमें से कौन सा शब्द मछली का पर्यायवाची नहीं है? सफरी, जलोदरी, मीन, मत्स्य। तो कौन सा शब्द आपका मछली का पर्यायवाची नहीं है, ये बात पूछी गई है। देखो सफरी तो आपका, आपका क्या है, ये तो पर्यायवाची है, और मीन भी है और मत्स्य भी है। आप मत्स्य सुनते हो ना, मत्स्य पालन, तो वो मछली से संबंधित ही होता है, तो ये सभी तो है, लेकिन किंतु परंतु बट जलोदरी है ना, ये कोई आपका पर्यायवाची नहीं है। विकल्प नंबर आपका दो राइट हो जाएगा। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद विद्यार्थियों आपका अगला और नेक्स्ट प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ऑप्टिक फाइबर को आमतौर पर किसमें प्रयोग किया जाता है? ऑप्टिक फाइबर होता है ना, उसका प्रयोग आपका किसके अंदर किया जाता है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। तो संचार में, बुनने में, संगीत और औजार में, खाने और उद्योग में, ये जो तीनों नीचे के ऑप्शन है ना, ये तो ऐसे ही कट हो जाएंगे क्योंकि इनको पढ़ते ही पता चल रहा है। तो ऑप्टिक फाइबर का प्रयोग ये किसमें किया जाता है, तो ये आपके संचार में किया जाता है। किसमें किया जाता है? संचार के अंदर। वेरी गुड। चलो अगला क्वेश्चन देखें क्या, वेरी गुड। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, राणा प्रताप सागर बांध कहां पर अवस्थित है? ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए जो राणा प्रताप सागर बांध है ना, ये आपका चंबल नदी पर है। कौन सी नदी पर है? चंबल नदी पर है। तो चंबल नदी पर तो स्थित है, लेकिन यहाँ पे जिला पूछा है तो जिला आपका हो जाएगा चित्तौड़गढ़। राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ के अंदर है। और कौन सी नदी पर है? चंबल नदी पर है। अब देखो एक ट्रिक बताता हूं मैं आपको, अगर आपको राजस्थान की लंबी नदियां पूछ लेना तो आप ये नाम बोल देना। अगर आपको पूछा जाए कि राजस्थान की लंबी नदी कौन सी है तो आप क्या बताओगे? चंबल है। फिर आपको बस एक ही नाम याद रखना है चंबल। फिर आपकी ये राजस्थान की सबसे लंबी नदियां हो जाएगी। सर कैसे हो जाएगी? जैसे च से चंबल, फिर दो नंबर पे मैं से माही, तीन नंबर पे बै से बनास, चार नंबर पे ल से लूणी। ये आपकी क्या है? राजस्थान की लंबी नदियां हैं। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? राजस्थान की कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार पार करती है? चंबल, बनास, माही, लूणी। तो राजस्थान में आपको पता है कर्क रेखा ये आपका राजस्थान है, ठीक है। कर्क रेखा आपकी ऐसे गुजरती है, ऐसे, ये बांसवाड़ा हो गया, ये डूंगरपुर, इन दो से गुजरती है, ये बांसवाड़ा, ये डूंगरपुर, इन दो से गुजरती है, ठीक है। ये बात ध्यान रखनी है। और आपकी जो ये माही नदी है ना, ये ऐसे प्रवेश करती है, कैसे ऐसे प्रवेश करती है? मध्य प्रदेश से बांसवाड़ा में, फिर प्रतापगढ़ में, फिर डूंगरपुर में, फिर ऐसे निकल जाती है। ये आपके कर्क रेखा को ऐसे दो बार पार करती है। विश्व की एकमात्र ऐसी नदी माही है जो कर्क रेखा को दो बार पार करती है। और प्रश्न में यही बात पूछी गई थी कि कौन सी नदी दो बार पार करती है। ये राजस्थान नहीं बल्कि भारत ही नहीं बल्कि विश्व की एकमात्र नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया? मारवाड़ के राठौड़ वंश का संस्थापक कौन था? क्लास आपकी बहुत ही ज्यादा शानदार है भाई, मैंने बोला था ना लगभग 35 मिनट की क्लास होगी, एक एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता दूंगा। तो मारवाड़ प्रश्न क्या पूछा गया कि मारवाड़ के राठौड़ राजवंश का संस्थापक कौन था? जैसे राव जोधा, राव बिक्का, राव सिया, राव चुंडा। तो राव बिक्का थे ना, उन्होंने तो आपको पता है आखा तीज के दिन, आखा तीज के दिन, आखा तीज के दिन आपका जो बीकानेर शहर है ना, बीकानेर शहर, उसकी स्थापना की थी। और आपके जो राव जोधा है ना, इन्होंने एक तो आपका जय जोधपुर नगर है ना, जोधपुर नगर, उसकी स्थापना की एक सन गुण चौदह सौ उनसठ में मेहरानगढ़ दुर्ग की स्थापना की। ये दो बातें आपको साथ में याद करनी है। तो फिर गुरुजी राठौड़ आपके जोधपुर के राठौड़ राजवंश है उसके संस्थापक कौन हो जाएंगे? तो उनके संस्थापक हो जाएंगे आपके राव सिंहा। राठौड़ वंश के संस्थापक कौन थे? राव सिंहा। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, ये थोड़ा सा और ज्यादा इंपॉर्टेंट है। राजस्थान में बाजरा अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? कर्मचारी चयन बोर्ड का फेवरेट प्रश्न है भाई, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ना। राजस्थान में बाजरा अनुसंधान केंद्र है ये आपका कहां पर स्थित है, ये बात पूछी गई है। जैसे आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, एक तो आपका क्या कह रहा है जैसलमेर, एक कह रहा है जोधपुर, एक आपसे कह रहा है बाड़मेर, एक कह रहा है जालोर। तो बाजरा अनुसंधान केंद्र आपका हो जाएगा बाड़मेर जिले के अंदर। राजस्थान में बाजरा अनुसंधान केंद्र कहां पर है? बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में है। विकल्प नंबर आपका तीन राइट हो जाएगा। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, राजस्थान में महाराणा प्रताप हवाई अड्डा कहां पर स्थित है? राजस्थान में महाराणा प्रताप हवाई अड्डा है ये कहां पर है? जयपुर, उदयपुर, जोधपुर, चित्तौड़गढ़। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, तो इसमें विकल्प नंबर आपका दो राइट हो जाएगा, उदयपुर के अंदर। राजस्थान में महाराणा प्रताप हवाई अड्डा है ना, ये आपका उदयपुर के अंदर स्थित है। विकल्प नंबर आप दो को राइट कर देना, विकल्प नंबर दो को राइट कर देना। वेरी गुड।
अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न क्या है, निम्न में से शुद्ध वाक्य का चयन करो। ये देखो आपके हिंदी से प्रश्न पूछा गया है, सबके सब्जेक्ट, सब सब्जेक्ट के क्वेश्चन डाले हैं भाई। जैसे भारत में अनेक बोली है, भारत में अनेकों बोलियां है, भारत में अनेक बोलियां है, या फिर भारत में अनेकों बोली है। तो इसमें से शुद्ध वाक्य कौन सा होगा? क्वेश्चन को पढ़ते ही पता चल रहा है, ऑप्शन अगर हम पढ़ते हैं ना तो हमको पता चल जाता है। तो भारत में अनेकों, सॉरी भारत में अनेक बोलियां है, ये सही हो जाएगा। और बाकी जैसे भारत में अनेक बोली है गलत है भाई, भारत में अनेकों बोलियां हैं ये भी गलत हो गया, भारत में अनेकों बोली है ये भी गलत है, भारत में अनेक बोलियां हैं ये आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, निम्न श्रृंखला में से डोडा बेटा सबसे ऊंची चोटी है। ये अच्छा क्वेश्चन है, निम्न पर्वत श्रृंखला में से डोडा बेटा सबसे ऊंची है किसकी है? तो अरावली की थोड़ी ना है, अरावली की तो सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है, तो फिर डोडा बेटा किसकी हो जाएगी गुरुजी? तो ये आपकी हो जाएगी नीलगिरी की। किसकी हो जाएगी? नीलगिरी की हो जाएगी। विकल्प नंबर एक बताने, सॉरी विकल्प नंबर चार बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। विकल्प नंबर आपका यहां से कौन सा राइट हो जाएगा? विकल्प नंबर गुरुजी चार राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, कौन से राजस्थान के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के पद पर रहे हैं? ये अच्छा प्रश्न है। निम्नलिखित में से एकमात्र ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जो राजस्थान के मुख्यमंत्री और मुख्य मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री दोनों के पद पर रहे हैं? जैसे मोहनलाल सुखाड़िया, टीकाराम पालीवाल, हरिदेव जोशी या फिर अशोक गहलोत। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? इसमें विकल्प नंबर दो राइट हो जाएगा। राजस्थान के एकमात्र ऐसे व्यक्ति कौन है? टीकाराम पालीवाल है, जो मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री दोनों के पद पर रहे हैं। और मोहनलाल सुखाड़िया है ना, ये सर्वाधिक आपके समय वाले यानी सर्वाधिक काल वाले मुख्यमंत्री है। सर्वाधिक काल किस मुख्यमंत्री का था या फिर सबसे ज्यादा मुख्यमंत्री वाले, बनने वाले व्यक्ति कौन है? मोहनलाल सुखाड़िया। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में फैलने वाला वायरस कौन सा है? यह आपके कंप्यूटर से प्रश्न पूछा गया है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में फैलने वाला आपका वायरस कौन सा है? तो मैक्रो वायरस है, बूट वायरस है, फाइल वायरस है या फिर एटी वायरस है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आपका कौन सा वायरस फैलता है? तो इसमें आपका विकल्प नंबर एक राइट हो जाएगा, यानी मैक्रो वायरस। कौन सा फैलता है? मैक्रो वायरस। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के नाम से जाना जाता है। ये अच्छा प्रश्न है भाई, मिल्क ऑफ मैग्नीशियम के, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के नाम से जाना जाता है। मैग्नीशियम कार्बोनेट को, मैग्नीशियम सल्फेट को, मैग्नीशियम हाइड्रो को, हाइड्रोक्साइड को या फिर मैग्नीशियम कार्बोनेट को। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशियम के नाम से, सॉरी मिल्क ऑफ मैग्नीशिया नाम से किसको जाना जाता है? तो ये आपका जाना जाता है मैग्नीशियम मैग्नीशियम हाइड्रो हाइड्रोसाइड को। चलो अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न पूछा गया है कि अरावली पर्वत से संबंधित पठार कौन सा नहीं? ये भी एक अच्छा प्रश्न है। लसाड़िया, बोराट, उडिया, मालवा। देखो लसाड़िया का पठार है ना, ये आपका सलूम्बर उदयपुर में है। कहां पर है? सलूम्बर उदयपुर के अंदर है। कहां पर है? सलूम्बर उदयपुर के अंदर है। और उड़िया का पठार है ना, ये आपका सबसे बड़ा राजस्थान का यानी सबसे ऊंचा पठार हो जाएगा सिरोही के अंदर। और बोराट का पठार है ना, ये कुंभलगढ़ से और गोगुंदा के बीच है। देखो लसाड़िया, बोराट, उड़िया, ये तीनों ही आपके क्या हो जाएंगे? अरावली से संबंधित हो जाएंगे। किंतु परंतु बट मालवा का पठार है ना, ये कोई आपका अरावली से संबंधित नहीं है। विकल्प नंबर आपका चार राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन था भाई। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न है कि कौन सी समवर्षा रेखा राजस्थान को दो स्पष्ट जलवायु भागों में बांटती है? ये भी एक आपका और ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सी समवर्षा रेखा राजस्थान की जलवायु को दो भागों में बांटती है? 25 सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर या फिर 70 सेंटीमीटर। तो इसमें आपका हो जाएगा विकल्प नंबर आपका दो राइट, यानी 60 सेंटीमीटर। वापस थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लेना। अगर आपको पूछा जाए कि राजस्थान की जलवायु को दो भागों में बांटने वाली समवर्षा रेखा कितनी है? 60 है। और अगर आपको पूछ लिया जाए कि राजस्थान को दो भागों में बांटने वाली समवर्षा रेखा कितनी है, तो 50 हो जाएगी। जलवायु को 60 बांटती है और वैसे राजस्थान को 50 बांटती है और मरुस्थल को 25 बांटती है। तीनों याद रखना। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न क्या है कि राजस्थान में मीनाकारी की थेवाकला के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? राजस्थान में मीनाकारी की थेवाकला के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? बाड़मेर, जोबनेर, नाथद्वारा, प्रतापगढ़। तो जो आपकी थेवाकला है ना, थेवाकला, इससे संबंधित आपका प्रतापगढ़ हो जाएगा। कौन सा क्षेत्र हो जाएगा? प्रतापगढ़। और प्रतापगढ़ में आपका कौन सा परिवार हो जाएगा? सोनी परिवार। ये भी ध्यान रखना है। प्रतापगढ़ में आपका कौन सा परिवार है? सोनी परिवार है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो थोड़ा सा आप इस पे स्टार लगाना। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या है? धुलकोट का संबंध राजस्थान की किस सभ्यता से रहा है? धुलकोट है ना, इसका संबंध पूछा है राजस्थान की किस सभ्यता से है? आहड़ से है, कालीबंगा से है, बागोर से है, बालाथल से है। बालाथल आपकी वल्लभनगर उदयपुर में है और कालीबंगा आपकी हनुमानगढ़ में हो जाएगी, आहड़ आपकी उदयपुर में हो जाएगी। तो धुलकोट का संबंध है ये आपका हो जाएगा आहड़ सभ्यता, आहड़ सभ्यता से। किस सभ्यता से हो जाएगा? आहड़ सभ्यता से हो जाएगा। विकल्प नंबर आपका एक राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? नृत्य रत्न कोश की रचना किसने की? नृत्य रत्न कोश की रचना पूछी आपसे, इंपॉर्टेंट है भाई आपके लिए। कुंभा, मंडन, सोम, जगजीवन। तो नृत्य रत्न कोश की आपकी रचना की गई थी कुंभा के द्वारा। किसके द्वारा की गई? कुंभा के द्वारा की गई। विकल्प नंबर एक बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? सारंगपुर का युद्ध चौदह सौ सैंतीस में किन राज्यों के मध्य हुआ था? इंपॉर्टेंट है भाई। सारंगपुर का युद्ध आपको पता है महाराणा कुंभा ने जीता था और फिर महाराणा कुंभा ने ये युद्ध जीतकर विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था चित्तौड़गढ़ के अंदर। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। तो सा, सारंगपुर का युद्ध है ना, ये डेट ध्यान रखना चौदह सौ सैंतीस में हुआ था।
और ये आपका हुआ था एक तो मेवाड़ और एक आपकी मालवा के बीच। किन के बीच हुआ था? मेवाड़ और मालवा के बीच हुआ था। विकल्प नंबर आपका एक राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अक्षार बाग जिसे हम क्या बोलते हैं? केसर बाग, वो कहां पर स्थित है? अक्षार बाग जिसे हम केसर बाग भी बोल सकते हैं, तो वो कहां पर है? बूंदी, जोधपुर, बीकानेर, अजमेर। तो अक्षार बाग आपका कहां पर हो जाएगा? यह आपका बूंदी डिस्ट्रिक्ट के अंदर हो जाएगा, यानी बूंदी जिले के अंदर स्थित है। विकल्प नंबर आपका एक राइट हो जाएगा, यानी ए ऑप्शन को आप राइट कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, उसके बाद विद्यार्थियों आपका नेक्स्ट प्रश्न क्या पूछा गया है? राजस्थान में मिश्रित लाल और काली मिट्टी सामान्यतः कौन से फसलों में उगाई जाती है? ये अच्छा प्रश्न है भाई आपके, ये आपका क्या है? अच्छा प्रश्न है। राजस्थान में मिश्रित और काली मिट्टी सामान्यतः कौन सी फसल, मिश्रित और काली मिट्टी में कौन सी फसलें उगाई जाती है, ये बात पूछी गई है। तो इसमें आपको पता है कपास और आपकी मक्का उगाई जाती है। कौन सी उगाई जाती है? कपास और एक और आपकी कौन सी है? मक्का, यानी विकल्प नंबर आपका तीन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न पूछा गया है कि राजस्थान में कुल कितने मृगवन है? सात, दस, पांच, चार। तो राजस्थान में मृगवन कितने हो जाएंगे आपके? ये आपके हो जाएंगे गुरुजी सात। ध्यान रखना राजस्थान में सात मृगवन है। विकल्प नंबर आपका एक राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? परवन वहद परियोजना के तहत राजस्थान के किन जिलों को सिंचाई सुविधा उपलब्ध हो रही है? सिंचाई परियोजना को एकदम अच्छे से रट लेना। तो परवन वहद सिंचाई परियोजना के तहत आपकी राजस्थान के किन जिलों को सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है? तो ये आपकी किन को करवाई जा रही है? झालावाड़, कोटा और बारा को। ध्यान रख लेना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। झालावाड़, कोटा, बारा को आपकी ये सिंचाई सुविधा उपलब्ध हो रही है। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या है? किस इतिहासकार ने कालीबंगा से को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी मानी है? किस इतिहासकार ने कालीबंगा को सिंधु घाटी सभ्यता है इसकी तीसरी तीसरी राजधानी मानी है? जैसे अमलानंद घोष ने, दशरथ शर्मा ने, बीबी लाल, बीके थापर, चार ऑप्शन दे रखे हैं। देखो आप सभी को पता है अमलानंद घोष ने तो कालीबंगा सभ्यता की खोज की थी उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। और ये जो दोनों थे ना, ये दोनों, इन्होंने कालीबंगा सभ्यता का उत्खनन कार्य किया था। क्या किया था? उत्खनन कार्य किया था। और दशरथ शर्मा थे ना, उन्होंने कालीबंगा को सिंधु साम्राज्य की तीसरी राजधानी बताया था। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न है कि वेदना में कौन सा प्रत्यय है? प्रत्यय आप सभी को पता है शब्द के अंत में जुड़ते हैं। शब्द के क्या होते हैं? अंत में जुड़ते हैं। तो वेदना में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? अन्ना है, आना है, धना है, वदन है। तो वेदना में गुरुजी कौन सा हो जाएगा? वेदना शब्द में आपका अन्ना प्रत्यय हो जाएगा। कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? अना प्रत्यय हो जाएगा। विकल्प नंबर एक बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। विकल्प नंबर एक आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य छांटिए।
निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य आपको छांटना है। कृष्ण जी के अनेकों नाम है, कृष्ण सॉरी कृष्ण जी के अनेकों नाम है, पुस्तक बहुत ही उपयोगी है, शोभ शोभना बहुत मीठी गाती है, मैं अभ्यास कर रहा हूँ। ये नीचे के तीनों सही है, ये नीचे के तीनों सही है, लेकिन ये ऊपर वाला है ना, कृष्ण जी के अनेकों नाम है, ये ऐसे हो सकता था कि कृष्ण जी के अनेक नाम है, तब आपका क्या हो जाता, अनेकों न होके अनेक, अगर ये शब्द होता तो ये शब्द शुद्ध हो जाता, लेकिन ये अभी क्या है, अशुद्ध है, तो ये क्या हो जाएगा, अशुद्ध वाक्य हो जाएगा। विकल्प नंबर एक राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद अगला प्रश्न क्या है कि झारखंड राज्य का जादूगोड़ा नामक स्थान किस खनन के लिए जाना जाता है? ये अच्छा क्वेश्चन है अभी आपके लिए। झारखंड राज्य का जो आपका जादूगोड़ा नामक स्थान है ना, ये किस खनन के लिए जाना जाता है? हीरा, बॉक्साइड, मोनाजाइट या फिर यूरेनियम। तो ये किसके लिए जाना जाता है? ये आपका यूरेनियम के लिए जाना जाता है। किसके लिए? यूरेनियम के लिए। विकल्प नंबर आपका चार राइट हो जाएगा। वेरी गुड। चलो अगला क्वेश्चन निकालें क्या? वेरी गुड। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, निम्न निम्न में से विद्युत का सुचालक क्या है? यह आपके साइंस से प्रश्न पूछा गया कि निम्न में से विद्युत का सुचालक क्या है? हीरा, ग्रेफाइट, राजस्थान की ग्रेफाइट नगरी आप सभी को पता है जालोर को कहा जाता है, ध्यान रखना भाई, ये ग्रेफाइट नाम आती मुझे याद आ गया, राजस्थान की ग्रेफाइट नगरी जालोर को कहा जाता है। तो निम्न में से विद्युत का सुचालक पूछा है, हीरा है, ग्रेफाइट है, फुलरीन है या फिर जंतु चारकोल है। तो ये आपकी हो जाएगी निम्न में से विद्युत का सुचालक है, ये आपका हो जाएगा ग्रेफाइट। विद्युत का सुचालक क्या हो जाएगा? ग्रेफाइट हो जाएगा। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ से दो राइट हो जाएगा। तो ये तो आज की हमारी इंपॉर्टेंट क्लास थी। अभी आप ईमानदारी से कमेंट करके मुझे ये बताना कि आज की जो हमारी क्लास है वो आपको कैसी लगी। सभी विद्यार्थी एक बात आप कमेंट करके मुझे ईमानदारी से बताना कि आज की जो अपनी क्लास है वो आपको कैसी लगी, कितने क्वेश्चन विद्यार्थी आपके सही हुए वो भी बात आपको बतानी है, और क्लास कैसी लगी वो भी बतानी है। क्लास को आज हम यहीं पे समाप्त करते हैं। सभी विद्यार्थी क्लास के साथ बने रहना, और सभी विद्यार्थियों से मेरा एक ही निवेदन है कि अगर आपने अभी तक चैनल Study Alert को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो सबसे पहली प्राथमिकता आपके चैनल को सब्सक्राइब करने की रहेगी। सारे के सारे विद्यार्थी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे क्या होगा कि अपनी न्यू क्लास आएगी तो आपको सबसे पहले पता चल जाएगा। तो आज की क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। बने रहिए चैनल के साथ। धन्यवाद, thank you. Like, share and subscribe Study Alert, और प्रत्येक विद्यार्थी क्लास को एकदम अच्छे से देखना। धन्यवाद।